चंडीगढ़ मेयर के लिए 8 जनवरी को चुनाव तय है। मेयर चुनाव के लिए कांग्रेस ने डर के मारे अपना उम्मीदवार नहीं उतारेगी। ऐसे में सीधा मुकाबला आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच है। चुनाव के दौरान टूट के डर से आम आदमी पार्टी ने पार्षदों को दिल्ली में शिफ्ट कर दिया था। हालाँकि नामांकन के लिए दोपहर में ही सभी चंडीगढ़ वापस लौट रहे हैं। दरअसल, मंगलवार शाम तक नामांकन की डेडलाइन है। यूँ तो चंडीगढ़ नगर निगम चुनाव में आपके सबसे अधिक पार्षदों ने जीत दर्ज की है, लेकिन बीजेपी के दांव से मुकाबला दिलचस्प हो गया है। चंडीगढ़ के नए मेयर का चुनाव 8 जनवरी को सुबह 11 बजे चंडीगढ़ नगर निगम के ऑफ़िस में होगा। मेयर के साथ ही चंडीगढ़ के सीनियर डिप्टी मेयर और डिप्टी मेयर भी चुने जाएँगे। चंडीगढ़ नगर निगम के मेयर के लिए सीक्रेट बैलेट के ज़रिए वोटिंग होगी। सिर्फ़ महिला पार्षद ही मेयर पद के लिए आवेदन कर सकती हैं, क्योंकि पहले और चौथे साल के लिए यह पोस्ट महिला पार्षद के लिए रिज़र्व रखी गई है। चंडीगढ़ नगर निगम चुनाव 24 दिसंबर को हुए थे, जिसमें कोई भी दल बहुमत का आंकड़ा पार नहीं कर पाया था। चुनाव में डेब्यू करने वाली आपके 14 पार्षदों ने जीत दर्ज की थी, जबकि बीजेपी के 12, कांग्रेस के 8 पार्षद और अकाली दल के एक पार्षद ने जीत दर्ज की थी। वार्ड नंबर 10 की पार्षद हरप्रीत कौर बाबला ने अपने पति देविंदर सिंह बाबला के साथ कांग्रेस छोड़कर बीजेपी ज्वाइन कर ली। इसके बाद बीजेपी के पार्षदों की संख्या बढ़कर तेरह हो गई है, जबकि कांग्रेस की घटकर सात रह गई है। मेयर चुनाव में चंडीगढ़ सांसद का भी एक वोट मान्य होता है, जिसके बाद बीजेपी के पास कुल चौदह वोट हो जाते हैं। फ़िल्म अभिनेत्री किरण खेर चंडीगढ़ का संसद में प्रतिनिधित्व करती हैं। ऐसे में अकाली दल के एक वोट और कांग्रेस के सात वोटों में से क्रॉस वोटिंग होती है तो मेयर पद बीजेपी के खाते में जा सकता है। हालाँकि इसमें एक पेच है। चर्चा है कि महिला के लिए रिज़र्व मेयर पद पर बीजेपी की पसंद हरप्रीत कौर है। अगर बीजेपी हरप्रीत को उम्मीदवार बनाती है तो यह फैसला आम आदमी पार्टी के पक्ष में जा सकता है, जिसे बहुमत साबित करने के लिए पाँच वोट चाहिए। इस बात की प्रबल संभावनाएँ हैं कि कांग्रेस अपने बागी हरप्रीत की हार सुनिश्चित करने के लिए आपके उम्मीदवार को वोट दे दे। इस तरह चंडीगढ़ मेयर चुनाव में कांग्रेस किंग मेकर के रोल में हो सकती है। इस वक्त उसने अपने सभी पार्षदों को जयपुर भेज दिया है, जो वोटिंग वाले दिन ही चंडीगढ़ लौटेंगे।